नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CGL tier 2 की कट ऑफ के बारे में। तो अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, लाइक भी जरूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बात करते हैं हम आपको SSC CGL tier 2 की कट ऑफ के बारे में। देखिए एक्चुअली मैं बता दूँ आपको, जो कट ऑफ हमने लिखी है, कट ऑफ सभी टीचर्स का यही डाटा रहा है। ठीक है, जितना भी उन्होंने एनालिसिस किया है सभी को, सारे एनालिसिस को देख करके ही हमने ये कट ऑफ बताई है। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, देखिए दोस्तों, जितने लोग जो एस्पिरेंट्स पिछले 3-4 साल से तैयारी कर रहे हैं और वो रूबरू हैं, वो सीरियस हैं, तो उनको पता होगा कि वास्तविकता में कंपटीशन कितना है और कितनी ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत है हमें। ठीक है, और जो लोग तैयारी नहीं कर रहे, ठीक है, मैं आपको बता दूं, जो तैयारी नहीं कर रहे बस वो या पढ़ा रहे हैं या फिर पढ़ रहे हैं या वैसे ही, या फिर जिनके कम नंबर आ जाते हैं और वो पिछले सालों से तैयारी नहीं कर रहे, इस बार ही उनका टायर 1 क्लियर, उनको लगता है कि यार कम भी कटना हो जाएगा, नहीं, लेकिन सच्चाई यही है। देखिए अगर हम यूआर की बात करें तो 280 प्लस जाने के चांसेस हैं, क्योंकि पहले कुछ और लगता है, वास्तविकता कुछ और होती है। बहुत तो स्टूडेंट हैं ऐसे जो कई कई सालों से रुके पड़े हैं, किसी का एक नंबर से। अरे आप खुद ही देख लो, एनटीपीसी के अंदर 1 करोड़ के आसपास फॉर्म थे, ठीक है, 1 करोड़ में से पढ़ने वाले वहाँ 35,000 वैकेंसी थी, बाकी तो पढ़ने वाले भी लगातार 3 साल से ही थे, उसमें कुछ लाख तो होंगे ही। तो बहुत कंपटीशन है। आपको ऐसे ही लगता है अगर आपने आप स्टार्टिंग में अभी आपने प्री करके मेंस ही दिया होगा और आप सोच रहे हैं हमारे 210 नंबर आ रहे हैं, 220 नंबर आ रहे हैं, हो जाएगा जनरल कैटेगरी में भी, या हमारे 250 नंबर पर जनरल कैटेगरी में हो जाएगा, नहीं। देखिए ओबीसी की बात करें तो 275 प्लस, ईडब्ल्यूएस 265 प्लस, एससी, एससी का थोड़ा कम भी कर लीजिएगा अगर इसमें आपके जो है 255 के अराउंड भी अगर एससी कैटेगरी में आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं चांसेस बन जाएंगे। वहीं एसटी में भी थोड़ा और कम कर लीजिएगा, तो इनमें आपके जो हैं 245 तक भी अगर है, नॉर्मलाइजेशन के बाद बात बारे में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, ये आपके नंबर जो है नॉर्मलाइजेशन के बाद इतने हो सकते हैं। ओएच कैटेगरी की बात करें तो नॉर्मलाइजेशन होकर के 220 तक जा सकती है, वीआई कैटेगरी 200, एचएच 170, एमडी 170। ठीक है दोस्तों, तो इतने अगर मार्क्स आपके नॉर्मलाइजेशन के बाद हो जाते हैं तो आपके कहीं ना कहीं चांसेस बन जाएंगे, कोई ना कोई पोस्ट आपको ज़रूर मिल जाएगी। रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट में थोड़ा टाइम लग ही सकता है, एक महीना डेढ़ महीना तक तो रिजल्ट में लग ही सकता है अभी। बाकी देखिए और क्योंकि एक महीने का टाइम तो लगभग लगभग लग ही जाता है, तो एक महीना लग सकता है जहाँ तक उम्मीद है रिजल्ट के आने में, और बाकी कट ऑफ तो के रहने के यही चांसेस रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।